फ्री टाइम दोस्तों सभी के पास होता है, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो बड़ी एज के व्यक्ति हों, चाहे महिलाएं हों, कोई भी हो, है ना। फ़र्क इतना है कि जो बढ़ती हुई एज है और जो हाउस वाइफ हैं उनके पास जो टाइम होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से अपने काम को करते हैं, है ना। अब देखिए जो बुजुर्ग होते हैं उनके उनके पास जो है टाइम बहुत ज़्यादा होता है, उनका टाइम तो कटता ही नहीं है, इतना इतना उनके पास फ्री टाइम होता है। तो क्या करें हम अपने फ्री टाइम में? हाँ जी दोस्तों, तो दोस्तों अपने फ्री टाइम में हमें ये तीन काम ज़रूर से करने चाहिए अगर आप चाहते हो कि आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा हैप्पी रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें, तो ज़रूर से अपनाएं इन तीन कामों को। हाय एवरीवन, मैं Lucky Lovey Mom आपका वेलकम करती हूँ आपके ही चैनल में। कहिए दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और हमेशा खुशी रहेगा दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरी वीडियो पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। हमेशा की तरह वीडियो आपको कुछ ना कुछ सीख देने वाली और मोटिवेशनल होने वाली है। तो आते हैं अपने पॉइंट पर कि हम अपने फ्री टाइम को कैसे यूटिलाइज करें, कैसे काम करें फ्री टाइम में। तो सबसे पहले हम आते हैं स्टूडेंट्स पर। देखिए दोस्तों, फ्री टाइम सबके पास होता है, स्टूडेंट के पास होता है, हाउस वाइफ के पास होता है और सीनियर सिटीजन्स के पास होता है, सभी के पास होता है ना। यानी कि हर वर्ग के पास जो उसका फ्री टाइम है वो उसके काम के बाद जो मिलता है उस पर डिपेंड करता है कि भाई कितना मिलता है। कभी-कभी किसी को वर्किंग टाइम में नहीं मिल पाता और कभी किसी को मिल जाता है। तो हम कैसे यूज करें अपनी उस फ्री टाइम का। तो दोस्तों ये वीडियो मेरी सभी के लिए है, सब अपने अनुसार अपने टाइम को यूज कर सकते हैं, उसको बहुत खास बना सकते हैं। तो सबसे पहले आते हैं बच्चों पर। बच्चों को दोस्तों मेंटली, फिजिकली और इमोशनली हर तरीके से स्ट्रांग होना चाहिए। तो बच्चे ऐसा क्या करें, बच्चे यानी कि जो स्कूल में पढ़ते हैं, जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हैं, वो क्या करें कि वो खुश रहें, हेल्दी रहें अपनी लाइफ में। तो दोस्तों ये फ़ोन का टाइम है, ये मोबाइल का ज़माना है, यहाँ पर अपनी फ्री टाइम को हमें अपने लिए यूज़ करना है, ना कि फ़ोन को देना है। सबसे बड़ी बात पता है क्या होती है कि जब भी हमारा फ्री टाइम होता है हम अपने टाइम को फ़ोन के अंदर लगा देते हैं। और पता है फ़ोन के अंदर किस चीज़ में लगाते हैं? रील्स स्क्रॉल करने में, रील्स देखने में। जब हम बहुत सारी रील्स देख लेते हैं, बहुत सारी वीडियोस देख लेते हैं जो कि हमारी किसी काम की नहीं होती, केवल हम टाइम वेस्ट करते हैं टोटली। ऐसा आपके साथ ज़रूर होता होगा कि आपने बहुत सारा टाइम फ़ोन में दे दिया, मोबाइल में दे दिया, जो भी आपका फ्री टाइम था आप कुछ देर फ़ोन चेक करने के लिए गए और आपको पता ही नहीं लगा कि आपने एक डेढ़ घंटा फ़ोन में कब दे दिया। जब आपका टाइम निकल जाता है, टाइम वेस्ट हो जाता है, है ना, मैं तो वेस्ट ही कहूंगी, आपको ना बहुत देर बाद पता चलती है कि आपने तो फोन से कुछ सीखा ही नहीं, ना ही आप इंटरटेन हुए, आपने सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट हुआ। फील सभी करते हैं, लेकिन ना उस फील को कोई भी ना अपने अंदर मतलब अंदर दिल तक नहीं लेके जाता, फील करके वहीं छोड़ देते हैं, फिर नेक्स्ट डे ऐसे करते हैं। ऐसे ही करके आप कितना बहुमूल्य जीवन के बहुत ही इंपॉर्टेंट पल आप इस तरीके से गवा दे रहे हैं। आपको एंड में पता चलेगा कि आपने किया क्या लाइफ में, आपने जॉब की, परिवार देखे, देखिए सब कुछ करना बहुत जरूरी होता है, लेकिन जो आपका फ्री टाइम था उसमें क्या किया, उसमें आपको करने हैं दोस्तों ये महत्वपूर्ण काम। सबसे पहले अपनी हेल्थ पर ध्यान दीजिए। हेल्थ चाहे बुजुर्गों की हो, महिलाओं की हो, वर्किंग वुमन की हो, मैन की हो, बच्चों की हो, सबकी हो, है ना। तो सभी को फिट रहना बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर बच्चे हैं तो मेडिटेशन कीजिए, थोड़ा टाइम निकालिए, बहुत जरूरी है दोस्तों। इसके फायदे एकदम से नहीं मिलते हैं। अगर हम एक दिन मेडिटेशन करेंगे, एक दिन शांत बैठेंगे, कोई मंत्र जप करेंगे, तो उसका एक दिन में प्रभाव हम पर नहीं पड़ेगा। उसका जो प्रभाव है ना वो धीरे धीरे हमारी लाइफ पर दिखेगा, हमारी हेल्थ पर दिखेगा, हमारे चेहरे पर चमक आएगी, हम कॉन्फिडेंट होंगे। हाँ, जो बाहर नेगेटिव चीजें हैं उससे हमें लड़ने की क्षमता आएगी, लेकिन वो सब चीजें एक दिन में नहीं होती ना। थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ता है, तब चीजें हमारी लाइफ में अच्छी होती हैं। तो क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले बच्चों को, बुजुर्गों को करना है मेडिटेशन, योगा कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए। जैसा भी आपको टाइम मिलता है, मॉर्निंग में टाइम मिलता है, इवनिंग में टाइम मिलता है, जब भी मिलता है 10-15 मिनट अपने टाइम के हिसाब से बैठ जाइए। क्योंकि जब आप स्वस्थ होंगे ना तो आपका मन भी अच्छा होगा, आप इमोशनली स्ट्रांग बनेंगे, मेंटली स्ट्रांग बनेंगे, फिजिकली भी स्ट्रांग बनेंगे, है ना दोस्तों। तो अपने लिए तो टाइम हमको देना ही पड़ेगा। देखिए, हम सभी चाहते हैं कि हम हेल्दी हों, हम खुश हों, हम कॉन्फिडेंट हों, तो उसके लिए हमें दोस्तों मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। और ये मेहनत ना सिर्फ और सिर्फ आपका वक्त के सही इस्तेमाल से आ जाएगी। जो आप फोन में टाइम व्यतीत कर रहे हैं वो आप अपनी ऐसी चीजों में कीजिए जहां से आपको सीख मिले, जहां से आपको ज्ञान में वृद्धि हो, जो कि आपके लिए लाभदायक हो। तो हमें क्या करना है, मेडिटेशन, एक्सरसाइज, जो भी आपको थका देने वाली चीजें हैं वो कीजिए। मेडिटेशन तो देखिए एक बढ़ती एज में अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर पाते हैं, योगा नहीं कर पाते हैं, तो मेडिटेशन बेस्ट ऑप्शन है। बैठ जाइए, प्रभु का ध्यान कीजिए, धन्यवाद कीजिए, अच्छी अच्छी बातें दिमाग में ला, लाइए। अगर आपको शारीरिक प्रॉब्लम है तो भगवान को प्रार्थना कीजिए। लाइफ में जो भी चीजें हैं उनको भगवान को सबको समर्पित कर दीजिए। ये बढ़ती हुई एज वालों के लिए जिन जो योगा नहीं कर सकते हैं, जो एक्सरसाइज नहीं कर सकते, वो मेडिटेशन तो कर सकते हैं ना दोस्तों, है ना। उनके पास तो बहुत सारा टाइम होता है, है ना भाई। देखिए, एक एज के बाद तो दोस्तों टाइम सबके पास होता ही है।
जब हम अपनी लाइफ में मेहनत कर रहे होते हैं, टाइम के लिए तरस रहे होते हैं, तब हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि हमारे लिए हमारा काम सबसे सर्वप्रिय है, हम जो कर, और टाइम सच्ची में उस समय मिलता भी नहीं है। अभी हमको ना अपने काम से समय निकालना पड़ता है, मिलता नहीं है। मेडिटेशन से हमको सुकून मिलता है, शांति मिलती है, पॉजिटिव थॉट्स आते हैं माइंड में। तो हमें दोस्तों इस चीज़ पर ज़रूर से काम करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है। और एक दिन में किसी का भी रिजल्ट नहीं मिलता, वेट कीजिए, ये सब चीज़ आपके लिए बहुत बहुत यूजफुल होने वाले हैं। कहीं ऐसा ना हो कि समय भी निकल जाए और फिर आपको समय भी ना मिले, है ना। बच्चों को तो समय निकालना ही पड़ेगा, चाहे समय मिले या ना मिले। और बुजुर्गों के पास ऑटोमेटिकली समय होता है, तो उन्हें तो बिना सोचे समझे स्टार्ट कर देना चाहिए मेडिटेशन। अगर वो एक्सरसाइज कर सकते हैं तो एक्सरसाइज कीजिए, अगर वो डांस क्लास ज्वाइन कर सकते हैं तो वो कर लीजिए, नहीं तो घर में ही गाना बजा के थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ हो लीजिए। देखिए आप एक जगह बैठे रहेंगे ना तो आपकी हेल्थ खराब होएगी, आप निगेटिव हो जाएंगे। और आज के समय पे किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपसे एक डेढ़ घंटा बात करे। ये सच्चाई है और ये सभी सीनियर सिटीजन्स को समझना होगा, मानना होगा। खुद ही खुश रहने के लिए हमको रास्ते निकालने पड़ेंगे, है ना दोस्तों। तो जरूर से अपनाइए इस फर्स्ट पॉइंट को। और हमारा दोस्तों तो सेकंड पॉइंट है अपनी स्किल पर काम करना। जो भी आपके अंदर हुनर है, जो भी आपकी इच्छाएं हैं, उस पर काम करना। बुजुर्ग जो होते हैं दोस्तों, उनके पास, जैसे मैंने आपको बताया, उनके पास समय होता है। मोस्टली सीनियर सिटीजन्स के पास समय होता है और बहुत सारे लोगों के पास नहीं भी होता है, क्योंकि भाई उनके ऊपर होती है जिम्मेदारी। बहुत सारी फैमिलीज होती हैं जहां पर बहुत सारी चीजें हो रही होती हैं। आप देखते ही होंगे फोन में कि 80 साल के, 90 साल के, 75 साल के लोग काम कर रहे हैं, मजदूरी कर रहे हैं, अपने परिवार को पाल रहे हैं, क्योंकि उनके घर में कोई काम करने वाला नहीं है, है ना दोस्तों। लेकिन जो जो बुजुर्ग अपने घर में अब अपनी जिम्मेदारियों से फ्री हो गए हैं, उनके पास तो समय होता है ना, तो वो अपने समय को इस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। के अंदर जो हुनर है, जो स्किल है, उसको और निखार सकते हैं। देखिए एक समय में हमारे पास टाइम हमको मिलता ही नहीं है अपने ऊपर काम करने के लिए, अपनी स्किल पर काम करने के लिए। हम क्या करना चाहते हैं, क्या नहीं करना चाहते, वो जो ख्वाहिशें होती हैं वो कहीं ना कहीं दब के रह जाती हैं हमारी जिम्मेदारियों के नीचे, हमारे काम के पीछे, हमारे हमें समय ना मिलने के कारण। लेकिन एक एज के बाद जब हमें समय धीरे धीरे मिलने लगता है तो मुझे लगता है कि हमें अपनी इच्छाओं पर काम करना चाहिए, हमारे जो शौक हैं उनको और निखारना चाहिए, हमें उनको समय देना चाहिए। इससे हम खुश रहेंगे, हेल्दी रहेंगे, पॉजिटिव थॉट आएंगे और बहुत ही अच्छा फील करेंगे, हमारे व्यवहार में भी बदलाव आएगा। तो ये चीज़ दोस्तों सभी को अपनानी चाहिए। जो स्टूडेंट हैं उनको भी अपनी स्किल पर काम करते रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई उनके पास समय नहीं है तो वो अपनी स्किल या कोई भी शौक को नहीं दे सकती। जिसको अपने शौक जिंदा रखने होते हैं ना, तो वो कहीं ना कहीं से हफ्ते में एक दिन या पंद्रह दिन में एक दिन या फिर डेली प्रतिदिन जैसे भी आपको समय मिलता है, आपको थोड़ा सा समय अपने उस काम को ज़रूर से देना चाहिए। पसंद का काम करते हैं, अपनी इच्छा के अनुसार काम करते हैं, जो हमारे शौक होते हैं ना, उससे अलग ही खुशी मिलती है। और आपने तो देखा होगा कि बहुत सारे जो लोग हैं ना, वो अपने हुनर को, अपने स्किल को, अपने शौक को ही अपना रोजगार बना लेते हैं और वो उसमें इतना समय देते हैं ना कि उनको लगता ही नहीं है कि वो काम भी कर रहे हैं। दोस्तों, जब जो चीज़ हमको पसंद होती है, जिस पर हम जब काम करते हैं ना, तो हमें समय के लिए घड़ी को देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। चाहे हम उसमें आठ घंटे दें, दस घंटे दें, चौबीस के चौबीस घंटे दें, हमें थकावट भी नहीं महसूस होती। वो होता है हमारा शौक, वो होता है जिसमें हम टाइम को मतलब घड़ी ही देखना भूल जाते हैं और हमें एक अलग सी खुशी महसूस होती है, बहुत अच्छा लगता है, अच्छी अच्छी फीलिंग आती है। जैसे कि मुझे घर डेकोरेशन बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं इसमें कितना भी टाइम लगा दूँ ना, मुझे पता ही नहीं लगेगा। और जैसे मुझे रील्स बनाना पसंद है, जैसे मुझे वीडियोस बनाना पसंद है, मुझे पता ही नहीं लगता कि मैं कितना टाइम इसमें देती हूँ। चाहे मुझे 24 आवर भी काम करवा लीजिए, मैं बिना थके इस चीज़ में काम करूँगी। तो ये मेरा शौक है। मुझे लिखने का भी शौक है, जिसमें मैं कभी-कभी टाइम दे पाती हूँ, क्योंकि बाकी चीज़ें थोड़ा अभी आगे चल रही हैं, उन पर समय ज़्यादा देना पड़ रहा है, तो वहाँ पर थोड़ा सा कम हो जाता है। तो जो हमारी इच्छाएं हैं ना, जो हमारे शौक है ना, जब हम उसमें समय देते हैं तो हमें एक अलग सी खुशी मिलती है। हमें लगता है कि हम घर के कामों से, अपनी जिम्मेदारियों से थोड़ा समय हम अपने लिए भी निकाल रहे हैं। दोस्तों, अगर आज आपने अपने लिए समय नहीं निकाला ना, तो आगे जाके बहुत मुश्किल हो जाएगा। आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपके शौक क्या थे, आपकी इच्छाएं क्या थी। उन पर काम करना ज़रूरी है, है ना। और बुजुर्गों के पास दोस्तों ऐसा नहीं है कि उनके पास उनके शौक नहीं होते हैं, वो अपनी जिम्मेदारियों में ना इतना ज़्यादा खो जाते हैं, इतना अच्छी तरीके से उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां निभाई होती हैं उस समय में कि उनको उन चीज़ों का टाइम ही नहीं मिलता अपने शौक का, अपनी स्किल पर काम करने का। लेकिन जब आज उनके पास समय है, आज घर परिवार उनके सेट हो गए हैं, आज उनको ऐसा लगता है कि भाई आज हमारे पास खुद के लिए समय है, तो उनको तो अपने को बहुत ज़्यादा फिट रखना है, हेल्दी रखना है, खुश रखना है। क्योंकि दोस्तों एक एज के बाद हम लापरवाह बिल्कुल भी नहीं हो सकते अपनी हेल्थ को लेके। हमारी हेल्थ जब भी अच्छी रहेगी जब हम अंदर से खुश होंगे, हम बिजी होंगे, हमारे अंदर अच्छे अच्छे थॉट आएंगे। क्योंकि बढ़ती हुई एज के साथ में ना दोस्तों निगेटिव थॉट भी आने लगते हैं। हम बहुत ज़्यादा ऐसी बातें सोचने लगते हैं जो कि हमारे सीधे हमारे हेल्थ पर असर डालती हैं कि उसने हमसे पूछा नहीं, उसने बात नहीं की, बच्चों ने फ़ोन नहीं किया, ये है वो है। तो दोस्तों उन आपको पता है ना कि फैमिली में सब अपनी लाइफ में बिजी हैं, तो आप भी बिजी हो जाइए, है ना। तो ये तो बुजुर्गों के लिए है कि आप भी बिजी हो जाइए, अपने जो शौक है उन पर काम करना शुरू कर दीजिए, खुश रहना शुरू कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों हेल्थ से बढ़कर कुछ नहीं है। अगर आप बीमार हो गए बढ़ती हुई एज में तो इस समय ऐसा है ना कि हम किसी से उम्मीद भी नहीं कर सकते, ये सच्चाई है। अगर आप स्वस्थ हैं तो सबसे बड़ा धन तो स्वस्थ ही है। जब बीमार पड़ते हैं ना तब पता लगती है कि हेल्थ कितना बड़ा धन है, और हम इसको कुछ समझते ही नहीं है जब हम स्वस्थ होते हैं। और जब बीमार होते हैं ना तब हमें हमारी हेल्थ की इम्पोर्टेंट पता चलती है कि स्वस्थ रहना कितना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो बच्चों को भी अपनी हेल्थ पर स्टार्टिंग से ही काम करना है, उनको ये सोच के चलना है कि काम के साथ हमें खुश भी रहना है, मेंटली भी स्ट्रांग होना है, फिजिकली भी स्ट्रांग होना है, इमोशनली भी स्ट्रांग होना है, हर तरीके से हमको मजबूत होकर चलना है। तो उनको अगर वो शुरू से अपने ऊपर ध्यान देंगे तो वो हर चीज़ में बहुत अच्छा काम कर पाएंगे। नेक्स्ट एंड थर्ड है दोस्तों, रीडिंग की हैबिट अपने अंदर डेवलप करना। दोस्तों जब हम रीडिंग करते हैं ना तो हमें वहां से इतना इतना ज्ञान मिलता है, इतनी बातें सीखने को मिलती हैं कि जब आप करोगे, जब आपकी जब आप करोगे तो ही आपको पता चलेगा। और रीडिंग सबकी अपनी अपनी अलग अलग होती है, कोई स्टोरीज रीड करना पसंद करता है, इंटरेस्ट अपना अलग अलग होता है ना, सबके अपने अपने अलग अलग शौक होते हैं। कोई कोई हॉरर स्टोरीज पसंद करता है, कोई उपन्यास पसंद करता है, कोई मोटिवेशनल स्टोरीज पसंद करता है, कोई स्ट्रगल स्टोरीज पसंद करता है, यानी कि सबकी चॉइसेस अलग अलग होती हैं। तो मुझे लगता है ना कि प्रेरणादायक बुक्स आपको ज़रूर से रीड करनी चाहिए। ये इसके लिए तो समय निकालने की ज़रूरत ही नहीं है ना। जब भी आप नाइट को सो रहे हैं तो उससे पहले पंद्रह बीस मिनट जितना भी समय है आप अपना बुक्स रीड कर लीजिए, है ना। और आज के समय में तो बुक्स आप नहीं खरीद रहे हैं तो फ़ोन तो सबके पास होते ही हैं, फ़ोन में ही बुक्स होती है। बट मुझे ऐसा लगता है कि फ़ोन तो हम वैसे भी चलाते ही हैं, फ़ोन तो हम वैसे भी यूज़ करते ही हैं, बुक्स रीडिंग कहीं ना कहीं आज के समय में गुम होती जा रही है, मिस होती जा रही है, जो कि ठीक नहीं है दोस्तों। बुक्स रीडिंग का एक अलग ही मज़ा होता है। जब हम बचपन में कॉमिक्स पढ़ा करते थे, फ़ोन नहीं होते थे ना, तो हमारा समय कॉमिक्स में और मैगजीन्स में जो गृह शोभा आती थी और जो न्यूज़पेपर में छोटी छोटी पत्रिकाएं आती थी, हम वो कितना पढ़ते थे और हमें कितना ज्ञान मिलता था। ऐसी बात तो है नहीं कि आज ही हम सारा ज्ञान लेकर आ गए हैं फ़ोन से। जो हमें ज्ञान उस समय का है ना, वो हमारे दिमाग में बैठा हुआ है। जो फ़ोन से हम देखते हैं ना तो देखकर हम भूल जाते हैं, लेकिन जो चीज़ें हम पढ़ते हैं ना वो सीधी हमारे दिमाग पर क्लिक करती हैं, दिल तक पहुंचती हैं और लंबे समय तक मुझे ऐसा लगता है कि ज़िंदगी भर वो चीज़ें हमको याद रहती हैं। हमने जो भी रेसिपीज़ पढ़ी थी गृह शोभा में, या जो भी कॉमिक्स में जो चीज़ें पढ़ी थी, या जो भी मैंने बुक्स पढ़ी थी, उसकी कुछ बातें मुझे आज तक याद हैं।
तो दोस्तों, मोबाइल में पढ़ना एक अलग एक्सपीरियंस है। उसका मैं ये नहीं कहूँगी कि आप पर बहुत लंबे समय तक इसकी छाप रहेगी, लेकिन अगर आप बुक्स रीड करते हैं तो ये एक तरीके से ये एक्सरसाइज है हमारे माइंड की। हम फिर इमेजिनेशन करना स्टार्ट कर देते हैं, उस चीज़ को सोचना स्टार्ट कर देते हैं, तो हमारा दिमाग भी काम करता है, है ना। जब हम बुक रीड करते हैं तो हम वैसी चीजें सोचते हैं कि ऐसा हुआ, वैसा हुआ, ये चीज। फिर हमें अपने जीवन के जो कष्ट है ना, वो कष्ट लगते ही नहीं है, क्योंकि जब हम किसी की मोटिवेशनल स्टोरी पढ़ते हैं, किसी की लाइफ के बारे में जानते हैं, उसका स्ट्रगल देखते हैं, तो हमें लगता है कि हम जो दुख को दुख कह रहे थे ना, हमारी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हम प्रॉब्लम्स कह रहे थे, वो तो कुछ है ही नहीं। प्रॉब्लम्स तो इन लोगों ने भोगी हैं, प्रॉब्लम्स तो इन लोगों की लाइफ में है। तो दोस्तों, हमारी लाइफ में तो कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है। क्या प्रॉब्लम है हमारी लाइफ में? हम, हमारी कम सैलरी है, बच्चे बात नहीं मानते, हमारे इन लॉज हमें डांटते हैं, या हमारे पेरेंट्स हमें डांटते हैं, या हमारी लड़ाई हो गई किसी से, या ये प्रॉब्लम, बहुत सारी घर के प्रॉब्लम्स को हम बहुत बड़ा बना देते हैं, या छोटी मोटी बीमारियां हैं शरीर में, उन, उनके, उनको लेकर बैठे रहते हैं। तो प्रॉब्लम्स तो आपने भी देखी ही नहीं है दोस्तों। जब आप ऐसी स्टोरीज पढ़ोगे, ऐसी चीज़ों को सुनोगे, उनको खुद महसूस करोगे ना, उनको समझोगे, तब आपको पता चलेगी कि प्रॉब्लम्स क्या होती है। हमारा ज़िंदगी के प्रति नज़रिया बदलेगा, हम पॉजिटिव होंगे, हमारी सोच बदलेगी। सबसे बड़ी बात कि हमारी सोच बदलेगी, हम हेल्दी रहेंगे, हमें लगेगा कि हाँ, हमने अपने खाली समय का सही तरीके से इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों, अपने खाली समय का इस्तेमाल आप इन तीन तरीकों से कर सकते हैं और अपने आप को फिजिकली, मेंटली हर तरीके से स्ट्रांग बना सकते हैं, चाहे आपकी उम्र कोई भी हो। आप एक महिला हो, आप एक वाइफ हो, या आप एक बुजुर्ग पर्सन हो, या आप एक स्टूडेंट हो, ये तीनों जो मैंने चीजें बताई हैं आप तीनों कर सकते हैं और अपनी लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों, हम सुनते तो सभी की हैं और करते सिर्फ अपने मन की हैं, तो अपने मन की ही कीजिए। जो आपका मन करे ना वो कीजिए, चाहे आपकी एज कुछ भी हो। और जो भी शौक है, जो भी शौक है, और आप जहां से भी मेरी वीडियो देख रहे हो ना, आज से ही अपने शौक पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए। कल का मत देखिए कि कल आपको समय मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि शौक के लिए हमें सोचना नहीं पड़ता, उसके लिए हमें समय निकालना ही पड़ेगा और निकल ही जाता है। अगर हम सोचेंगे ना समय की, तो समय निकल ही जाएगा। I hope दोस्तों आप मेरी सभी बातों से सहमत होंगे। सहमत होंगे तो कमेंट ज़रूर से कीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अपने हुनर को जिंदा कीजिए, अपनी स्किल्स पर काम कीजिए और अपनी हर स्टेज, अपनी हर एज को और अपनी उम्र के हर पड़ाव को एंजॉय कीजिए, चाहे आपकी उम्र कुछ भी हो। मिलती हूँ नई वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए और हमेशा खुश रहिए। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।